नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। Uttar Pradesh में विधानसभा चुनाव को लेकर डेट्स की घोषणा हो चुकी है। 10 फरवरी से Uttar Pradesh में चुनाव की शुरुआत हो जाएगी और इसी बीच सीटों का बंटवारा किया जा रहा है। सीटों पर प्रत्याशी उतारे जा रहे हैं और ऐसे में आपको बता दें कि Samajwadi Party और आरएलडी के गठबंधन को लेकर उनतीस सीटों पर उम्मीदवारों को उतारा गया है और ये पहली उम्मीदवारों की लिस्ट निकल कर सामने आई है, जिसे देखते ही आपको बता दें कि लोग अब Samajwadi Party और आरएलडी पर जो है आक्रोश व्यक्त करते नजर आ रहे हैं, सवाल खड़े करते नजर आ रहे हैं कि जिस इस गठबंधन में जो पहली सूची जारी की गई है, इस सूची में 60 प्रतिशत से ज़्यादा, यहाँ तक जाट डोमिनेटेड एरिया पर भी जो 60 प्रतिशत से ज़्यादा मुस्लिम उम्मीदवारों को उतारा गया है, जिससे जाट समुदाय में काफ़ी ज़्यादा आक्रोश देखने के लिए मिल रहा है और कहीं ना कहीं ये आक्रोश BJP के लिए ऑक्सीजन का काम करती नजर आ रही है, क्योंकि पहले इस गठबंधन से जाट खुश नहीं थे और इस गठबंधन को जब उन्होंने थोड़ा बहुत मानना शुरू ही किया था तब तक इसकी पहली सूची आ गई जिसमें साठ प्रतिशत मुसलमानों को जो है आगे किया गया है और उम्मीदवार के तौर पर उतारा गया है, चाहे वो बागपत हो, मेरठ हो या कलौल हो। यहाँ पर हर जगह जहाँ पर आपको बता दें कि जाट समुदाय की ज़्यादा चलती है, जाट की पार्टी मानी जाती है आरएलडी, उसके जो अध्यक्ष है वो खुद एक जाट है और इसके बावजूद जहाँ पर सबसे ज़्यादा जाट कम्युनिटी की चलती है वहीं पर मुस्लिम प्रत्याशियों को उतारा गया है, जिससे जाट समुदाय में साफ तौर पर आप कह सकते हैं कि अब बगावत के सुर देखने के लिए मिल रहे हैं। और ऐसे में इस सूची को लेकर BJP नेता स्वतंत्र देव सिंह ने भी इस पर सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने लिखा है, सपा ने अपने उम्मीदवारों की पहली ही सूची में साबित कर दिया कि ये नई नहीं वही सपा है, वही सपा है दंगा राज वाली, वही सपा है भ्रष्टाचार वाली, वही सपा है तुष्टिकरण वाली, वही सपा है पलायन को शह देने वाली, वही सपा है माफियाओं के संरक्षण वाली, यही बबुआ का समाजवाद है। तो आपको बता दें कि इसी तरीके से जो है कई सारे और नेता भी Samajwadi Party की इस पहली सूची को लेकर उन पर सवाल खड़े कर रहे हैं कि आखिर इस पहली सूची को तैयार करने से पहले उन्होंने क्या सोचकर किया था, जबकि जो सीट का डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है वो इस कदर हुआ है कि उनतीस सीट पर उम्मीदवार उतारे गए हैं, उन्नीस आरएलडी के और दस Samajwadi Party के हैं। लेकिन आरएलडी जो कि जाटों की पार्टी है, जिसके अध्यक्ष कुछ जाट है, वहां पर भी मुस्लिम प्रत्याशियों को उतारा गया है, साठ प्रतिशत मुस्लिम उम्मीदवारों को उतारा गया है और बाकी के बचे तीस या चालीस प्रतिशत जो है उन चालीस प्रतिशत में ओबीसी, ब्राह्मण, यादव उन सबको डाला गया है। साफ तौर पर मुस्लिमों को हर सीट पर जो है तवज्जो ज्यादा दिया गया है। आपको बता दें कि इसे लेकर संबित पात्रा ने भी ट्वीट किया था, प्रदेश का अपराधी नंबर वन बना Samajwadi Party का प्रत्याशी नंबर वन। Akhilesh yadav ने अपनी सरकार में जिस कैराना से हिंदुओं को पलायन करने पर मजबूर किया था, आज उसी विधानसभा क्षेत्र से कुख्यात गैंगस्टर प्रत्याशी बनाकर Samajwadi Party कैराना को फिर से उसी कालखंड में ले जाना चाहती है। आपको बता दें कि कैराना जिसकी यहाँ पे बात की जा रही है, वहां से जिन प्रत्याशी को उतारा गया है उनका नाम नाहिद हसन है। अब नाहिद हसन को एक कुख्यात गैंगस्टर के तौर पर जाना जाता है और एक और चीज़ के लिए उन्हें जाना जाता है कि उन्होंने जब Samajwadi Party की सरकार थी तो उस वक्त भी इन्होंने हिंदुओं का पलायन किया था, उन्हें काफ़ी ज़्यादा प्रताड़ित किया था। अब उसी कलायन से इन्हें सीट दे दिया गया है, इसी मतलब उसी कलायन से अब इन्हें उम्मीदवार बना दिया गया है, जिसकी वजह से अब Samajwadi Party पर सवाल खड़े हो रहे हैं कि आखिर Samajwadi Party ऐसे गुंडों को जो है पर टिकट देती हुई नजर आ रही है, ऐसे गुंडों को, गैंगस्टर को वो अपनी पार्टी की तरफ से टिकट दे रही है। इसके पीछे आखिर कारण क्या है? गुंडों का संरक्षण देने वाली पार्टी Samajwadi Party बन चुकी है। आपको बता दें कि नाहिद हसन जिन्हें कैराना से खड़ा किया गया है, उनके ऊपर कई सारे आरोप लगे हुए हैं। आपको बता दें कि जमीन खरीद और फिर में उन पर 80 लाख की धोखाधड़ी का मामला है। साथ ही साथ इनमें जो है विशेष अदालत ने इन्हें भगोड़ा भी कई मामलों में घोषित किया हुआ है। साथ ही साथ नाहिद हसन पर कई आपराधिक मामले भी दर्ज है, यानी पूरी तरीके से एक आपराधिक बैकग्राउंड वाले व्यक्ति को Samajwadi Party की तरफ से टिकट मिलता है। और ये पहली बार नहीं, कई सारे ऐसे नाम है, कई सारे ऐसे लोग हैं जो इसी तरीके से आपराधिक बैकग्राउंड रहते हैं, जो प्रधानमंत्री को टुकड़े टुकड़े करने की बात कहते हैं, उन सभी को Samajwadi Party की तरफ से टिकट देना ये बयां करता है कि Samajwadi Party आखिर किसकी सरकार है और Samajwadi Party की सोच क्या है। आपको बता दें कि सपा और आरएलडी के गठबंधन में जिस तरीके से इस वक्त पहली उम्मीदवारों की लिस्ट जारी हुई है और इसमें ज्यादा मुस्लिम प्रत्याशियों को उतारा गया है, इसे लेकर भारी आक्रोश जाट समुदाय में देखने के लिए मिल रहा है। लगातार जाट समुदाय इस पर सवाल खड़े कर रहे हैं कि आखिर क्या सोचकर जो है आरएलडी की तरफ से भी इसे हामी भरी गई है, क्या सोचकर बागपत, मेरठ जैसे जहां पर जाट समुदाय सबसे ज्यादा वहां पर जो लोग हैं, जाट लोग हैं, उसके बाद भी वहां पर मुस्लिम कैंडिडेट्स को उतारा गया है। इसके पीछे का आखिर कारण क्या है और इसका जवाब अब आरएलडी को देना पड़ेगा, आरएलडी अध्यक्ष जो है उन्हें देना पड़ेगा। आपको बता दें कि बागपत से जिसे टिकट मिला है उनका नाम अहमद हामिद है, यहाँ पर भी एक मुस्लिम कैंडिडेट को उतारा गया है। मेरठ से जिन्हें दिया गया है रफीक अंसारी है। और आपको बता दें कि ये सभी जो है काफी जाट डोमिनेटेड एरिया है और यहाँ से भी मुस्लिम कैंडिडेट्स को उतारा गया है। आरएलडी जो जाट समुदाय के नाम पर राजनीति करती है, आरएलडी जो खुद एक जाट वाली पार्टी है और इसके जो आपको बता दें कि इनके जो हेड है Jayant Chaudhary, वो खुद एक जाट है और इसके बाद गठबंधन करने के लिए, चुनाव जीतने के लिए पहले इस गठबंधन को लेकर आक्रोश था, अब गठबंधन की तरफ से जो सूची जारी की है कहने के लिए सीट जो है आरएलडी को दिया गया है, लेकिन इन सभी सीटों पर उम्मीदवार जो है ज्यादा से ज्यादा मुस्लिम कैंडिडेट को उतारा गया है। ये वही मुस्लिम है जिनके मुस्लिम और इन जाटों के बीच में रार देखने को मिलती है और ये वही Samajwadi Party है जो 2013 से लेकर 2017 जब इनकी सरकार थी तो लगातार इसमें दंगे देखने के लिए मिले थे। और इसी दौरान आपको बता दें कि 2013 में एक दंगे देखने के लिए मिले थे जिसमें एक लड़की को जो है मुस्लिम समुदाय के लोगों ने छेड़ा था, जाट की लड़की थी, जिसके बाद काफी खून खराबा दंगा देखने के लिए मिला था और इस दौरान कई जाट मारे गए थे, इस दौरान कई लोगों को मौत के घाट उतारा गया था। और ऐसे में आपको बता दें कि जितने भी मुस्लिम जिनके ऊपर केस हुआ था, जितने भी मुस्लिम जिन्हें जेल में डाला गया था, ये वही Samajwadi Party है जिन्होंने उन मुस्लिम्स को उस पुलिस स्टेशन में दबाव बनाकर, पुलिस के ऊपर दबाव बनाकर छुड़ाने का काम किया था। ये वही Samajwadi Party है जो शुरुआत से तुष्टिकरण की राजनीति करती नजर आती है। ये वही Samajwadi Party है जिसे मंदिर बनने से दिक्कत है। ये वही Samajwadi Party है जिन्होंने हमेशा से इसी तरीके से तुष्टिकरण को अंजाम दिया है। हमेशा से हिंदू विरोधी, जाट विरोधी इनका जो व्यक्तित्व है ये देखने के लिए मिला है। और इस बार भी अपनी सीटों का बंटवारा करके इन्होंने ये बात साफ रख दी है सामने कि किस तरीके से ये जाट विरोधी और हिंदू विरोधी और किस तरीके से सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम को ये फेवरेटिज्म करते हैं, किस तरह से मुस्लिम की तुष्टिकरण की राजनीति ये करते नजर आते हैं। आपको बता दें कि इसे लेकर काफी ज्यादा जो है लोग परेशान हैं, आप कह सकते हैं परेशान मतलब आक्रोश देखने के लिए मिल रहा है और कहीं ना कहीं ये आक्रोश yogi adityanath के लिए फायदेमंद साबित हो रहा है, क्योंकि इस तरह से जो है BJP की तरफ लोगों का झुकाव पड़ता नजर आ रहा है। लोग कह रहे हैं ऐसे गठबंधन जहां पे मुस्लिमों को इतना प्रेफरेंस दिया जा रहा है, ऐसे गठबंधन को Vote देने से बेहतर है कि हम BJP को Vote दें। साथ ही साथ आपको बता दें कि 2013 में जिस तरीके से दंगे भड़के थे, 2013 में जब इतना हालात जो है खराब था जाट की तरफ से, तभी से मुस्लिम और जाट के बीच में एक राड़ देखने के लिए मिलती है। और उस वक्त भी Samajwadi Party के जो ये अध्यक्ष है Akhilesh yadav, वो अपने पिता का जन्मदिन मना रहे थे, खूब पैसे खर्च कर रहे थे। उस वक्त भी उन्हें दंगे से कोई लेना देना नहीं था। और आपको बता दें कि 2013 से लेकर 2017 तक का ये जो एक टाइम पीरियड था जब Akhilesh yadav की सरकार थी, तो कई सारे दंगे देखने के लिए मिले। तो वही अगर yogi adityanath के 5 साल का कार्यकाल देखें तो यहाँ पर किसी भी तरीके का कोई दंगा देखने के लिए नहीं मिला, क्योंकि BJP का यही कहना है सबका साथ सबका विकास। वो सबको साथ लेकर चलती है और सबके विकास के बारे में सोचती है, ना कि किसी तरीके की तुष्टिकरण की राजनीति करती है। जैसे कि Samajwadi Party के लिस्ट ने ही ये साबित कर दिया कि आखिर Samajwadi Party किस तरीके की सोच रखती है और आखिर कौन से एक तबके के लोगों को ये फेवरेटिज्म कर रही है, कौन से तबके के लोगों को वो आगे बढ़ाने की कोशिश कर रही है। आपको बता दें कि जैसे ही ये सूची जारी हुई है, लगातार Samajwadi Party के ऊपर सवाल खड़े किए जा रहे हैं। लगातार जो है जाट समुदाय के लोग इससे काफी नाखुश हैं और लगातार सवाल खड़े कर रहे हैं Samajwadi Party Akhilesh yadav और आरएलडी के ऊपर भी कि क्या सोचकर इस गठबंधन तो इन्होंने किया, क्या सोचकर बागपत, मेरठ, कैराना से खड़ा होने के लिए इन्होंने हामी भर दी। आखिर क्या सोचा, जहां पर जितने सारे जाट हैं और जाट और मुसलमानों में एक बड़ी राड़ देखने के लिए मिलती है, इसके बावजूद इस तरीके के फैसला लेना कहीं ना कहीं आरएलडी के लिए भी काफी नुकसानदेह साबित होने वाला है और साथ ही साथ Samajwadi Party को तो इससे भारी नुकसान झेलना ही पड़ेगा। आपको बता दें कि लगातार लोग इसे लेकर सवाल खड़े कर रहे हैं। आपको बता दें कि जैसे ये सूची जारी हुई थी उस वक्त राष्ट्रीय लोक दल यानी आरएलडी की तरफ से एक Twitter हैंडल पर उनके ट्वीट किया गया था और कहा गया था, राष्ट्रीय लोकदल Samajwadi Party का गठबंधन Uttar Pradesh में लाएगा परिवर्तन, युवा किसान के विकास का मंत्र आ रहे अखिलेश और जयंत। और इसके साथ ही खुद जयंत सिंह ने भी कहा है कि मुझे विश्वास है कि गठबंधन के सभी कार्यकर्ता एकजुट होकर इन प्रत्याशियों के चुनाव में पूरी निष्ठा से मेहनत करेंगे। एक एक विधायक से बनेगी आपकी विधानसभा, आपकी सरकार। जयंत सिंह ने इस तरीके से ट्वीट करके कहा है कि जाट समुदाय के लोगों को जो भी प्रत्याशी है उन्हें समर्थन करना चाहिए। आखिर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से एक जाट वाले एरिया में जहां पर काफी ज्यादा जाट है और जाट और मुसलमानों की नहीं बनती है, इस बात से खुद Samajwadi Party अवगत है, इस बात से खुद जो आरएलडी के अध्यक्ष है वो भी अवगत है। इसके बावजूद आपको बता दें कि इस तरीके से प्रत्याशी उतारने का आखिर इसका खामियाजा आपको बता दें कि आने वाले चुनाव में देखना पड़ेगा। और कहीं ना कहीं जाट समुदाय का आक्रोश जिस तरीके से देखने के लिए मिल रहा है, ये साफ तौर पर ये बता रहा है कि BJP की तरफ अब जाट समुदाय भी झुकने लगे हैं। BJP के लिए ये ऑक्सीजन का काम करती हुई नजर आ रही है। आपको बता दें कि सूची के जारी होते ही लगातार इस पर सवाल खड़े किए जा रहे हैं। लगातार ये कहा जा रहा है कि ये मुसलमानों को ये आरक्षण देने जैसा है, ये मुसलमानों को जिस तरीके से ये इतने सारे सीटों पर उन्होंने प्रत्याशी बना के उतारा है, ये उनको आरक्षण देने जैसा है और इस बात का समर्थन नहीं किया जाएगा। साथ ही साथ आपको बता दें कि यहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कमेंट में ये कह रहे हैं कि 10 मार्च का इंतजार क्यों करें, ये तो अभी साबित हो गया है कि जिस तरीके के प्रत्याशी इन्होंने उतारे हैं इनकी हार निश्चित है। यानी साफ तौर पर Samajwadi Party की पहली सूची ने उनकी हार को तय कर दिया है, सुनिश्चित कर दिया है। खासकर जाट समुदाय के लोगों की तरफ से तो पूरी तरीके से ये सुनिश्चित कर दिया गया है। आपको बता दें कि एक और व्यक्ति ने सवाल खड़े किए, उन्होंने लिखा है कि जाटों के नाम पर राजनीति करने वाली आरएलडी ने बागपत से अहमद हमीद को टिकट दी है, बागपत में भी आपको कोई जाट भाई नहीं मिला टिकट देने के लिए। तो लगातार इस तरीके के सवाल खड़े किए जा रहे हैं कि अब जाट वाले जो डोमिनेंट एरिया थे वहां से भी किसी जाट को इन्होंने टिकट नहीं दिया, वहां से भी मुस्लिम प्रत्याशी उतारे गए। आखिर इसके पीछे का कारण क्या है? ये गठबंधन जो है यहाँ पर भी Samajwadi Party कहीं ना कहीं दूसरे गठबंधन को डोमिनेट करती हुई नजर आ रही है और अब Samajwadi Party ने इतनी पार्टियों के साथ गठबंधन कर लिया है कि सीट्स का डिस्ट्रीब्यूशन उनके लिए भी अब मुश्किल का कारण बनता नजर आ रहा है। अब ऐसे में जिस तरीके से जाट समुदाय का आक्रोश देखने के लिए नजर आ रहा है, ऐसे में आने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर जाटों का समर्थन जो है BJP की तरफ झुकता हुआ नजर आ रहा है और ये Samajwadi Party के लिए मुश्किलें और आने वाले वक्त में बढ़ाने वाली है। इसी के साथ आपने ये पूरा मुद्दा जाना कि आखिर ये पूरा मुद्दा है क्या और इस पूरे मुद्दे पर आपकी जो भी राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं।